तो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? हम लोग 3rd semester की थर्मल का आज इंट्रो लेक्चर ले रहे हैं और आज हम पढ़ाई नहीं करने वाले हैं। आज हम एक छोटी छोटी बातें समझते हैं। पहले तो हम ये समझते हैं कि थर्मल साइंस को पढ़ना चाहिए कि नहीं पढ़ना चाहिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। तो थर्मल साइंस को पढ़ना है कि नहीं, नहीं पढ़ना है वो देखते हैं। उसको समझने से पहले समझ लेते हैं कि थर्मल जरूरी है। एक being a mechanical engineer thermal कितनी इंपॉर्टेंट है। गलती से अगर आपको यू पी एस सी का एग्जाम देना है तो थर्मल के बिना तो काम ही नहीं चलेगा। तो आपने 3rd semester में आप पढ़ते हैं थर्मल वन, है ना। एक थर्मल वन इसको हम लोग बोलते हैं या थर्मोडायनेमिक्स बोल सकते हैं। Thermodynamics, thermal engineering, thermal one, ऐसे एक शब्द आता है। फिर जैसे ही आप आगे मूव करते हैं आप जाते हैं नेक्स्ट सेमेस्टर में। नेक्स्ट मतलब फोर्थ सेमेस्टर। जब फोर्थ सेमेस्टर में जाते हैं वहां एक सब्जेक्ट पढ़ते हैं आप थर्मल, ठीक है। थर्मल टू को हम लोग इंटरनल कंबशन इंजन भी बोल देते हैं, ठीक है, या फिर इसे आप सिंपल इंजन बोल दो, इंटरनल कंबशन इंजन और आई सी इंजन बोल देते हैं, ठीक है। उसके बाद आप जाते हैं फिफ्थ सेम। जब फिफ्थ सेम में जाते हैं तो वहां पर एक सब्जेक्ट पढ़ते हैं, इसका नाम होता है आर ई सी। आर ई सी अभी मैं पढ़ा रहा हूँ फिफ्थ सेमेस्टर वालों को, मैं आर ई सी पढ़ा रहा हूँ, that is called refrigeration air condition, ठीक है। और अगर आपको थर्मल नहीं पता तो ये समझ नहीं आएगी, ये नहीं पता तो ये समझ नहीं आएगा। इसके बाद आप जाते हैं सिक्स सेमेस्टर में। सिक्स सेमेस्टर में एक सब्जेक्ट आता है जिसका नाम होता है बच्चों power plant. Power plant power plant R A C का ही उल्टा है, बस ये समझ लो अभी। ये भी ये ई सी इंजन होता है, एक्सटर्नल कंबशन इंजन, और जो आई सी इंजन होता है जो आप लोग के बाइक में और कार में इंजन होते हैं, they are called I C engine. इसी के साथ एक सब्जेक्ट और आता है जो थर्मल वन में ही इंक्लूड कर दिया है। अगर मैं आप डिप्लोमा में ना होके बीटेक में होते तो एक सब्जेक्ट जो अभी थर्मल में इंक्लूड कर दिया है वो उसके साथ ही पढ़ाना पड़ता है, उसको हम लोग बोलते हैं बच्चों, उसका नाम मैं नाम लिख रहा हूँ अलग से, that is called heat and mass transfer. Heat and mass transfer, H M T बोलते हैं इसको, ठीक है। अगर आप फ्यूचर में कभी एस एस सी जे ई का एग्जाम देते हैं तो इसके अलग से क्वेश्चन आते हैं, हीट एंड मास ट्रांसफर। तो एक थर्मल पढ़ने के बाद आप अगर आपने थर्मल पढ़ी तो थर्मल पढ़ते ही आपको thermal two, R A C, power plant, heat and mass transfer और अपने आप में तो है। तो that is the basic subject of all. तो हमारे पास क्या है बच्चों, MECHANICAL ENGINEERING को अगर हम ब्रॉडली डिवाइड करें, हमने तीन कैटेगरी में डिवाइड किया है। इन्हीं तीन कैटेगरी से आपकी जनरली एमटेक होती है, ठीक है, क्योंकि एमटेक में आपके सब्जेक्ट डिवाइड हो जाते हैं। तो क्योंकि अभी तक जो बच्चे आप फर्स्ट और सेकेंड सेमेस्टर में पढ़ा है ना, तो फर्स्ट और second semester it is like a common subject to all, वो सबके लिए कॉमन। यहाँ पर क्या है देखो बच्चों, हमारे पास जो MECHANICAL ENGINEERING है, इस MECHANICAL को हमने जनरली तीन पार्ट में डिवाइड किया, ठीक है। इसका जो पहला पार्ट है that is called thermal and fluid, इससे अलग से एमटेक होती है थर्मल एंड।
दूसरा इसका पार्ट है डिजाइन। डिजाइन तो आप लोग बोलते हैं ना कार डिजाइन करना, ये करना है, वो डिजाइन पार्ट। डिजाइन का मतलब डिजाइन का सब्जेक्ट आएंगे बहुत सारे। तो थर्मल एंड फ्लूइड डिजाइन, और तीसरा पार्ट आता है प्रोडक्शन, मैन्युफैक्चरिंग से आप बोल सकते हैं। आपके पास सब्जेक्ट आएगा मैन्युफैक्चरिंग टेक्नोलॉजी, ठीक है, ऐसा करके एक सब्जेक्ट आएगा आप लोगों के पास, ठीक है, या फिर इसी से रिलेटेड कुछ शब्द आएगा। तो ये तीन ब्रॉड पार्ट हैं जो आप लोगों को करना है। उसका बेसिक हम लोग यहाँ शुरू करेंगे। थर्मल डिजाइन के अंदर आप लोग पढ़ते हैं मैकेनिक्स, अप्लाइड मैकेनिक्स सुना होगा आप लोगों ने। उसके बाद स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल पढ़ेंगे, machine drawing and machine design पढ़ेंगे हम लोग इसके अंदर, ठीक है। They all are the part of machine design, machine drawing, और इसके अंदर थ्योरी ऑफ मशीन टोम पढ़ेंगे। They are the part of a design subject. Design जो हमारी पार्ट है MECHANICAL. प्रोडक्शन के अंदर आप मैन्युफैक्चरिंग टेक्नोलॉजी पढ़ेंगे, ठीक है, और आपका मटेरियल साइंस पढ़ेंगे, वो काफी कुछ प्रोडक्शन से रिलेटेड आएगा। थर्मल के अंदर मैंने आपको बता ही दिया, थर्मल के अंदर आप थर्मल वन पढ़ेंगे, थर्मल टू पढ़ेंगे, ठीक है। इसके अलावा आपका आएगा आर ए सी पढ़ेंगे, पावर प्लांट पढ़ेंगे, हीट एंड मास ट्रांसफर पढ़ेंगे, आई सी इंजन इसी से रिलेटेड है वो पढ़ेंगे वो, और फ्लूइड मैकेनिक्स पढ़ेंगे, F M fluid mechanics, fluid mechanics पढ़ेंगे, फ्लूइड मशीनरी पढ़ेंगे। They are the part because I have given U P S C exam with mechanical subject. मैंने MECHANICAL से यू पी एस सी का आई ए एस का एग्जाम दिया था, तो I know the mechanical engineering very deep, mechanical क्या होता है। तो जनरली बच्चे मेरे से फर्स्ट ईयर में पढ़ते हैं ना, जनरली ऐसा कोविड से पहले तो ऐसा ही था, तो पहले फर्स्ट ईयर पढ़ते हैं, फिर सेकंड ईयर पढ़ते हैं, फिर थर्ड ईयर पढ़ते हैं, फिर जॉब लग जाती है। तो जनरली क्या है ना, आपको पूरी नॉलेज अगर अच्छी होती है तो जॉब में इशू नहीं आता, इंटरव्यू तो इंटरव्यू है, ठीक है। तो इसीलिए मैं और मैं स्पेशलाइज हूँ सिर्फ MECHANICAL का, ठीक है। अगर आप मेरे से बोलो मैं सिविल वाले बच्चे पढ़ा दूं, उनके पास भी स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल आता है, बट उनको पढ़ाता नहीं, because I am specialize of mechanical engineering only. तो जिसको अच्छा पढ़ा सकते हो वही पढ़ाओ, ज्यादा फायदे में रहोगे। तो अभी हम लोगों का इंजीनियरिंग का पहला पार्ट शुरू हुआ है, that is called thermal engineering. यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आपको क्या कौन सा सब्जेक्ट जो है वो ज्यादा अच्छी तरह पढ़ना चाहिए। तो सुनो, एक सब्जेक्ट आएगा आपका स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल, एक आएगा फ्लूइड मैकेनिक्स नेक्स्ट सेमेस्टर। मेरी आपको ना अभी भले ही मैं थर्मल शुरू कर रहा हूँ, बट मेरी आपको एडवाइस है, अगर आपने स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल और फ्लूइड मैकेनिक्स नहीं पढ़ा, आप MECHANICAL ENGINEERING बेकार हो गए, ध्यान रखना। क्योंकि प्रोडक्शन मैन्युफैक्चरिंग टेक्नोलॉजी तो आपको कोई टीचर जनरली पढ़ाते नहीं है, कोई बच्चा ना फीस देता ना कोई पढ़ता है इसके, ये बच्चे खुद कर लेते हैं। लेकिन इस सेमेस्टर में आपके दो सब्जेक्ट हर सेमेस्टर में, material science which is a part of a production and the thermal science, thermal one, ये दो बेसिक हैं जो आपको पढ़ने पड़े। इसके बाद के नेक्स्ट सेमेस्टर में आएंगे स्ट्रेंथ ऑफ, तो मिनिमम बता रहा हूं मैं आपको, ऐसे तो मैं बोल दूंगा, मैं तो ये बोल सकता हूँ छह के छह पढ़ लो, फीस दे दो, ऐसा नहीं सही लगता। मिनिमम सब्जेक्ट जो कम से कम आपको पढ़ने चाहिए। तो 3RD SEMESTER में आपको थर्मल साइंस और मटेरियल साइंस पढ़ना है। नेक्स्ट फोर्थ सेमेस्टर में आपको स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल, और फ्लूइड मैकेनिक्स मिनिमम ये तो पढ़ना ही पढ़ना है। अगर आपको थर्मल वन समझ आएगी, थर्मल टू अपने आप कर लो, बट it मैं भी हेल्प कर देता हूँ उसमें, ऐसा नहीं। फिर आप फिफ्थ सेमेस्टर में जाओगे तो वहां आर ए सी और थ्योरी ऑफ मशीन जरूर पढ़ना, बाकी तो अपने आप कर लोगे। लास्ट सेमेस्टर में जाओगे तो वहां पर आता है मशीन डिजाइन, एक पढ़ना है बहुत, पावर प्लांट तो फिर अभी अपने आप ही करोगे। तो they are the minimum subject जो आपको एटलीस्ट कहीं ना कहीं पढ़ने हैं, because अपने आप नहीं आते समझ। मेरे को भी लगता था मैं खुद पढ़ लूंगा, पर मुझे भी ट्यूशन लेना पड़ा था, ठीक है। और फिर बीटेक अगर बाई चांस किसी बच्चों को करनी हो, कभी एस एस सी का एग्जाम गवर्नमेंट का देना हो या अच्छी कंपनी के इंटरव्यू देने हो, तो इन सब्जेक्ट से क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं, बहुत ज्यादा टेक्निकल, ठीक है। तो आज की क्लास में हम लोग स्टडी नहीं कर रहे थे, just we are just taking the short type का कि हम लोग का एक रिदम बन जाए, क्लास हो जाए, हमें लॉजिक समझ आ जाए, हमें क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना। तो will start from next class, will start the thermal engineering subject, ठीक है, प्रॉपरली बेस से शुरू करेंगे। Got it? चलो अभी के लिए रिकॉर्डिंग बंद कर रहा हूँ। Thank you so much, bye bye.